ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल ये राशिफले 21 जून 2023 बुद्धवार का दिन है आशार महा के शुक्लपक्ष की तरतियाती थी है इस दिन विश्व योग दिवस रहेगा सभी को योग जरूर करना चाहिए क्योंकि योग से आरुग्यता आती है सरीर स्वस्त रेता है पुष नामक नक्षत्र होगा तथा करकर आशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो धनिया खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं हरा धनिया सूखा धनिया या फिर धने की डाल राहुकाल जो की दो पहर 12 बजेशी शुरू हो करके एक बज की 30 मिन टक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्य नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निरने आप अपने खृत् अंचांग अथवा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई शेत्रों में माना जाता है और कई शेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर की दिह हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी मिथुन राशी में वहीं चंद्रमा करक इसके अलाबा इनके द्वारा जो भी काम किया जाएगा उसमें भी इनको अधिक से अधिक लाभ प्राप्त होने के अउसर मिलेंगे अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी भल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए स सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भैरुपूर सद उपयोग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य शंबंदी महत्वपूर्ण योजनाय बनेगी संतान की किसी परिशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भगशाली अंक नो होगा भगशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं वरशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के परती आपका रुजान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खरीदने संबंदी योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई के प्रती गंभीर रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भाग शारीरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्थाओं सम्बंदित महत्वण निर्णे लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भावगता वश बिलकुल न करे बुद्धि शाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्वण तथा उच्पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यतित होगा इसे आपके मैं सम्बंदित में व्रद्धि होगी तथा नई उपलब्दी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार डाल देंगे कोई भी महत्वण कायम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करें जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक माच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंख रासी की घर के बदलाव अथवा नवीनी करन संबंदी योजनाई तयार होगी इन यो पार नए नोकरी या नए काम की आप शुरुवात कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वह आगी चल करके आपको अच्छा फाइदा देगा और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी रिष्टदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूजबूच की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी ब अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतर आत्मा की आवाज को अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा में अंगलिक कारिक्रम संपन हो करने की योजना बनेगी तथा रिस्तेदारों की आवा जाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरभाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तेदारों के सांथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत अधिक चोकरना रहने की आउशकता है घर के वरिष्ट की सलह को नजर अंदाज न करे उपाई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थ के साथ सेवा संबंदी कारियों में रूची लेना आपको मानसिक सुकुन देगा सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रुप से एकागर चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वाहन खरीदने की योजना यदि आप बना रहे हैं तो कुछ समय के लिए इस्तगित आपको करना चाहिए और आर्थिक मामले अभी पूर्वहत रहेंगे अनावश्य खर्चों पर कटोती करे तथा धैर ये बना करके रखे और कर्ज यदि आप लेने जा र करते हैं धनुराशी की आपको शारीरिक तथा मानसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविद्यों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टी अथा वाहन की खरीद फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन न हो सकता है ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की साहता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करने से आपको मानशिक शान्ती अनुभव होगी औ उनको मनवांशिक परिनाम की प्राप्ती होगी जिससे उनका होसला और आत्म इश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्भराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्म इश्वास को बढ़ाएंगे सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलबधियां प्राप्त होगी सुम्मितवा आदर्श बना करके रखना आती आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परेशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परन्तु यह तात्का लिखे इसलिए ज़्यादा परेशान होनी क्या उशकता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्न हो जाएगा कारोबार में आपको फाइद तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय बतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और उपाई के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भा करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाद